सब्सक्राइब करते वक्त बेल आइकान को जुरूर प्रेस करें जिसे लेटेस्ट एजुकेशनल वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि फिक्स्ट एक्सचेंज रेट और फ्लोटिंग एक्सचेंज रेट क्या है कॉंसेट डिसक्स रहने से पहले से चोटी सी डैफिनिशन आपको रेट कार लेते हैं फ्लोटिंग एक्सचेंज रेट इस डिटर्माइन इन फोरिजन एक्सचेंज मार्किट्स डिपेंडिंग ऑन डिमार्ड अड सुप्लाई its generally fluctuates constantly floating exchange rate जो है ना नाम सी पता चाहिए है मतलब flexible exchange rate वो रेट वो exchange rate जो change होता रहे अब यह exchange rate क्या होता है आप सोचे हों के सार exchange rate क्या होता है वो बता दे exchange rate जो होता है ना वो depend किया जाता है कि आपकी जो currency है वो बाहर की currency के बराबर कितनी है एक डालर में आपके कितने रुपीज आते है for example इंडिया में 63 रुपीज का एक डालर है पाकिसान में 120 प्लस हुआ हुआ है तो यह currency की value होती है कि currency की value के मताबिक अभी जो डालर है उसकी value पाकिसान और इंडिया की currency से जएदा है जएदा क्यों है उसकी GDP को बोच्टरी होंगे कि大 दुरी डॉलर के साथ क्यों trade होती है पाकिसान और इंडिया की currency में क्यों ही exchange होता क्यों ही क्यों ही इस परेद लोग तैज्आ होती is理ए इस्तेमाल होती है क्यों के Pakistan की माशियत काम है जिस पुरी दुनिया कान एक असूल है जिस मुलक की GDP जैदा होगी वो ही मुलक पे उसकी करंची ही राज करेगी उसकी करंची में ही ट्रेड होगा एक मुलक जो है वो जैदा प्रोडक्शन बना रहा है एक मुलक जैदा GDP करेट का रहा है ग्रास डिमेस्टिक प्रोडक्ट उसके लोग जो है वो जैदा बना रहा है तो फिर दुनिया में रसूल है कि जो मुलक ज़्यदा चीज़ें बना रहा है ज़्यदा प्रोडक्शन का रहा है तो उसी की करंसी में ट्रेडिंग होगी तो इसलिए डालर की करंसी में ट्रेडिंग होती है तो पाकिस्तान में और इंडिया में रिसॉर्सिस बहुत जएदा है पर लोग जो हैना वो क्रॉप्टिड है रिसॉर्सिस का अच्छे तरीके से इस्तमाल नहीं किया जा रहा है लोग क्रॉप्शन करते हैं तो उसकी वज़ा से हमारे जो मुल्क पीछे जा रहे हैं पीछे रहे हैं दोनों तो कुछ आपस में लड़ाइएं डुलवा देती हैं दैशेत गर्दी अमेरिका जो साधिश के जरीए से तो उसकी वज़ा से मारा मुल्क बहुत सी यार्ज सिचुएशन है क्या इसको डिसकस करें तो उसकी वज़ा से मारा मुल्क जो है ना वो पिछे लॉसिव में जा रहे हहा है तो आक्सशेंज रेड़ ये यह होता है कि आपकी देखा जाता है कि आपकी जो कृँशे है उसकी दूसरों के मुकाबले में दूसरी करंसी के आगे उसकी क्या वर्थ है क्या वैल्यू है कि अगर एक डॉलर आपको दे तो एक डॉलर आप कितने पैसों में मतलब आपकी करंसी जो है कितने पैसे दें कि एक डॉलर खरीज सकते हैं के साथ represent करके उसके साथ control करके comparison करके उसके साथ exchange किया जाता है तो इसको हम कहते है exchange rate तो floating exchange rate जो होता है वो rate होता है जो change होता रहता है अभी आप सोच रहे होंगे कि या dollar की price कभी जैदा होती है कभी काम होते क्यों होती है यह market force पे depend करता है अभी market force क्या होती है market force जो होती है demand और supply पे depend करती है अगर लोगों की demand जएदा है लोगों को dollar की dollar की demand जएदा है तो automatic market में dollar जो है वो short होगा तो जब dollar short होगा तो dollar की price बरजएगी कियों कि इ Dracula है कि जो चीजो short हो जाती है जो चीज कम होती है जिसकी supply कम होती है और demand जएदा होती है इसकी price हमेशा जएदा होती है जैसे diamond जो है डाइमर्ट जो है उसकी सुप्लाई बहुत काम में और उसकी डिमांड जो है बहुत जादा है तो इसकी प्राइस जादा है जैसे जो पानी है जो मती है इसकी क्या कदर है कुछ भी कदर नहीं है क्योंकि इसकी बहुत जादा सुप्लाई है तो इस तरह की जो चीज़ें होती ह इसकी शुप्लाइज जयदा होती है उसकी वैलियू काम होती है तो डि मंड और सुप्लाइज पर मारकिट फोर्स डिपेंड करती है अगर मारकिट में लोग जयदा डौलर की शुरूरत है लोगों को डौलर जयदा खृतaltet है, डौलर जयदा अपने मुलक से लेते है अभी आप सोचे होंगे कि डालर कौन लेता है यार क्यों लेते हैं अभी आपने बाहिर के मुलक से जब इंपोर्ट अक्सपोर्ट का काम कर रहा है ना बाहिर के मुलक से कोई चीजें मंगवा रहे हैं इंपोर्ट करवा रहे हैं तो आपने जब अमेरिका से कुछ चीज़ें नगवाई हैं अमेरिका ने यह नहीं कहना कि आप मुझे 10 रुप्य दे दो या मुझे 100 रुप्य दे दो यह चीज़ आपको मैं दूँगा अपनी करणसी में अमेरिका ने कहना है मुझे डालर चाहिए मेरी करंसी जो है डालर है मुझे डालर चाहिए तो हमने डालर किदर से लाने है डालर जो है मुलक से ही लेंगे ना अपने मुलक के एक्षेंज रेट से तो मुलक में जो डॉलर है वो किदर से आएंगे वो मुलक में अगर हम बाहिर के मुलक अमेरिका को या किसी दूसरे मुलकों को जो चीजें बेचेंगे तो वो हमें करंसी की आपको बताया था न मैंने लें दें जो होती है डॉलर में होती है तो वो हमें डॉलर देंगे तो हमारे पास डॉलर आएगा ना हम ज़यदा से ज़यदा चीजें बेचेंगे ज़यदा से ज़यदा अपने मुलक में रिसॉर्सिस का इस्तमाल करके गंदम, चावल, आटा, चीनी बाहिर के मुलक में बेचेंगे हमें डॉलर मिलेंगे तो जब हमारे पास जएदा डॉलर होंगे तो आटोमेटिक जो डॉलर का रेट है वो काम होगा डॉलर की करंसी का रेट हमारी बनिस्बत काम होगा क्यूंकि हमारे पास बहुत जएदा मिकदाद में डॉलर पड़ा होगा तो फिर इसलिए ज इसमें जो ट्रेड है वो डालर में होती है तो जब हम जएदा इंपोर्ट करोा लेते हैं अपने मुलक में बाहर से जएदा चीजे hoping लेते हैं तो और export हमारी काम होती है For example एक करोड पे की हम चीजे अपने मुलक में 95 के मंगवा रहे हैं तो फिर इस तरह के काम होना और फिर मुलक को उदार लेना पड़ता है, करजे लेने पड़ते हैं, क्यूँकि मुलक के पास रिजर्व नहीं होता, जितने भी मुलक की करणसी है, जो नोट चापे जाते हैं, वो पीछे रिजर्व रखके ही चापे जाते हैं, अभी आपने बैंके में रिजर्व रखता है, बैंके अभी मुलक के पास जितना सोना होता है, जितने सोर्सी होते हैं, उसकी बेस पर हम करणसी अपनी चापते हैं, तो यह चीज़ भी बहुत मैटर करती है, तो फ्लोटिंग एक्षेंज रेट होता है, जो रेट चेंज होता रहे, मतलब आज़ डालर था, 62 रूपे का, कल होगा, 60 का, परसू होगा, परिशास का, तो हो सकता है, महंगा होजे, हो सकता है, काम होजे, तो फ्लोटिंग एक्षेंज रेट जो होता है, उसमें मार्किट फोर्स जएदा उस पे कंट्रोल करती है, मार्किट फोर्स की वज़ा से रेट जो है change होता रहता है, आगे है fixed exchange rate, इसका भी easy सा basic concept आपको समझाता हूँ, fixed exchange rate जो होता है इसमे गोर्मेंट जो है monitor authority जो है, एक rate fix कार देती है, वो rate जो इतनी जल्दी fluctuate नहीं होता, बहुत rare, थोड़ा सा decimal की form में होगा, तो government है जो उसको set कार देती है, कि हमारी set कैसे करती है trade इतनी होनी है, हमारी import export इतनी होनी है, वो set करके सारी demand supply को देखके, उस rate को अपनी एक financial position को मुलक की बरकरार रखने के लिए, एक rate को set कर देती है, क्योंकि अगर exchange rate जो है, अगर dollar आज 60 रुपे का है, साल बाद भी 60 करेगा, तो वो मुलक के लिए फाइदे मांदा है, अग एक exchange rate जो है, उसको fix कर देती है, उसको set कर देती है, उसको मतलब एक limit में राख देती है, limit में कैसे रखती है, कि import, export, trading, demand supply, market force, इनके उपर सारा work करके, analysis करके, इनको एक ratio में बरकरार रखती है, जिसकी वज़ा से rate जो है, currency का ना उपर जाता है, और दर्मयान में रहता है, अगर कम हो जाए वो बेतर है, पर जएदा नहीं rate होना चाहिए, क्योंकि example के साथ आपको बताता हूँ, for example, आपका मुलक है, उसने अमेरिका से, इंडिया ने अमेरिका से 100 रुपया उदारा ले लिया है, मतलब 100 डालर उदार में ले लिया है, तो उस टाइम जो डालर था, एक डालर साथ रुपय के बराबर था, इंडियन साथ रुपय हो, तो फिर एक डालर होता था, तो जब एक साल बात, वापिस इंडिया ने उसको सो डालर लुटाया, तो उस टाइम जो थी, प्राइस जो थी, एक डालर की, वो सो रुपया थी, मसाल दे रहा हूँ, जब वैल्यू हब डिक्रीज हुई जिसकी वज़ा से डॉलर की वैल्यू बड़ी यह डॉलर की जो वैल्यू है उसकी मुलक की ग्रॉस डॉमेस्टिक प्रॉडक्ट की वज़ा से बड़ी जिसकी वज़ा से हमारी कंट्री की करंशी जो है डॉलर की बनिस्बत काम होगी तो वह हमें जब सीधा सीधा गाट ए जब 40 उपे हमें जएदा हम अदे रहे है ऐसको हमारा जो ज़राय है जब लटाय लटार है जएदा दे रहे हैं दे रहे हैं सिरह हमारी करनसी की एलियू का कम होने की वज़ा से तो यह बहुत गहरी बाते हैं इसको डीटेल में अगर बन्दा Corner तो फिर ज़य्धा सालवाय है तो घाई आपने रस्थे संचेप्च जाती है तो यह चीजे समझा करें अगर आप ने बिजनस की फिल्ड में अगर आप फिनयनस की फिल्ड में तो इन चीज़ों को सहलने करें deeply आपका बैनफिट होगा और जाब में अपने बिजनसमें I hope आपको इन दोनों का basic concept, basic logic पता चाल गया होगा, वीडियो अच्छी लगी हो, subscribe और like करना मत बूलिएगा, अपना बहुत ख्याल रखियेगा, दौाओं में याद रखियेगा, गुडबाई!